Hello students, I am Kalpana Mishra and welcome back to our YouTube channel. Students, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं sample paper pre board maths का। तो sample Paper चाहे प्री बोर्ड का हो चाहे फाइनल एग्जाम के लिए हो, मतलब प्रैक्टिस के लिए आपको जितने sample Paper मिले आपको उतना करना चाहिए, ठीक है। तो मैंने वैसे कल एक sample Paper डाला था, तो वो मुझे सोशल मीडिया से ही मिला था आपका ये sample Paper, और आज का जो sample Paper है वो पंजाब बोर्ड की तरफ से आया हुआ है, ठीक है। तो आज का sample Paper आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रूर अच्छे से सॉल्व करके जाना। वैसे कल जो मैंने अपलोड किया था उसको भी सॉल्व कर लेना, ठीक है। तो जो बच्चे ने अभी तक हमारे Telegram channel नहीं ज्वाइन किया है तो वो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, Telegram channel ज्वाइन कर लो। और अगर लिंक के थ्रू नहीं ज्वाइन होता तो आप टेलीग्राम एप्लीकेशन पर जाकर Kalpana 17 सर्च करना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। फिर आप उसको ज्वाइन कर लेना, क्योंकि जो वीडियो मैं आज आपको डाल रही हूँ sample Paper की, वो जब आप मतलब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे वहाँ ज्वाइन कर लेते हो, फिर अगले दिन या नेक्स्ट डे टुमारो तो मैं आपको जो है उसकी पीडीएफ दे दूँगी, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। आप लोग वीडियो देख लेते लाइक कम करते हो। और उसके बाद कमेंट में ज़रूर बताना कि अगला आपको और कौन से sample Paper चाहिए। वैसे ऑलमोस्ट मैंने सारे sample Paper अपलोड किए हैं फाइनल एग्जाम वाले, प्री बोर्ड वाले भी कुछ किए, आप उसको चेक करते रहना। जैसे जैसे मेरे पास प्रोवाइड होता रहेगा मैं आपको और भी sample Paper प्रोवाइड करती रहूँगी, ठीक है। तो टेलीग्राम भी ज्वाइन करके रखो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखो ताकि नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंच जाए, ठीक है। तो वीडियो शुरू करते हैं। ये है बच्चों आपका sample Paper pre board mathematics 2023, ठीक है। टाइम आपको 3 घंटे का मिलेगा, 80 नंबर का आपका पेपर होगा। जो इंस्ट्रक्शंस आपको मैंने पहले बताई हुई है वही इंस्ट्रक्शंस हैं कि जो पहले आपके क्वेश्चंस होंगे वो बहुविकल्पीय, 1 से 16 तक प्रश्न होंगे आपके बहुविकल्पीय, ठीक है। आगे आपके 1 1 मार्क्स के ट्रू फॉल्स होंगे 8 क्वेश्चन, 8 आपके फिल इन द ब्लैंक्स होंगे, ये सारे 1 1 मार्क्स के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 2 3। आगे आपका सेक्शन बी स्टार्ट होगा, वहां पर आपके 2 2 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे। क्वेश्चन नंबर 4 से 11 आपके 2 2 मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और मैं बताऊंगी, ये sample Paper आपका इंग्लिश मीडियम और पंजाबी मीडियम दोनों ही है, ठीक है। चाहे वो इंग्लिश मीडियम का बच्चा देख रहा है या पंजाबी मीडियम का बच्चा देख रहा है, दोनों के लिए हेल्पफुल है, ठीक है। और कल वाला जो sample Paper मैंने प्रोवाइड किया था वो ओनली पंजाबी मीडियम का था। तो यहाँ पर उसके बाद 12 से 16 जो क्वेश्चन है वो आपके जो है, अ, चार चार अंकों वाले होंगे। 17 से 18 वाले क्वेश्चन जो होंगे आपके छः छः अंका वाले होंगे। अ, 4 अंका वाले और 6 अंका वालों में आपको अंदरूनी छूट मिलेगी। तो बिल्कुल सिंपल, आपको पता है कि हर बार चाहे वो sample Paper हो या प्रैक्टिस पेपर हो, सभी में आपको पहला क्वेश्चन यही आया हुआ है कि आपको ये ट्री जो डायग्राम है इसको कंप्लीट करना है या इसके गुणनखंड को बताना है, ठीक है, मिसिंग नंबर को बताना है, ठीक है। तो ये मिसिंग नंबर आपको बताना है। तो ये चीज़ आप सीख लो, बहुत ईजी है, ठीक है, जिसकी वजह से आपके यहाँ पे एक नंबर पक्के हैं, ठीक है। यहाँ पर एक ये क्वेश्चन चैप्टर 2 का, आप ये देख लो, क्योंकि अभी मैं सॉल्यूशन नहीं बता पाऊँगी टाइम की शॉर्टेज की वजह से, कि ताकि मैं आपको जल्दी से जल्दी मैं इसको प्रोवाइड करा दूँ sample Paper, इसलिए मेरे को जैसे ही ये sample Paper मिला मैंने आप तक पहुँचा दिया है, ठीक है। तो ये फिफ्थ तक है, मैं कोशिश करूँगी इसका सॉल्यूशन टेलीग्राम पे आपको प्रोवाइड कराने की, ठीक है। उसके बाद ये देखो सिक्स सेवन एट हो गया आपका। तो टेलीग्राम ज्वाइन करके रखना, वहाँ पे मैं इसके जो है कल तक आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड करा दूंगी और एक दो दिन में आपको सॉल्यूशन भी प्रॉपर सॉल्व करके आपको पीडीएफ भेज दूंगी, ठीक है। ये हो गए आपके वन वन मार्क्स के बहुविकल्पीय प्रश्न। आगे ये आपके हो गए सही गलत, ठीक है। तो आप वीडियो पॉज करके या तो नोट डाउन कर लो या स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, ठीक है। ये हो गए। उसके बाद ये हो गया आपका खाली था, ठीक है, खाली था हो गए आपके। उसके बाद खाली था में वैसे आपको ऑप्शन दिया हुआ है बोर्ड की तरफ से, I hope options आ जाए तो आपके लिए बेनिफिट होगा कि ऑप्शन देख के चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाती है, ठीक है। उसके बाद पार्ट बी आ जाते हैं टू टू मार्क्स के क्वेश्चन, ठीक है। तो ये हो गए आपके टू टू मार्क्स के क्वेश्चन, ख़त्म। आगे आ जाते हैं पार्ट सी। पार्ट सी में एक तो आपका जो है फॉर्मूले वाले मैच आएंगे, तो ज़रूर कर लेना सारे फॉर्मूले। चार नंबर यहाँ पक्के हैं आपके, चाहे चैप्टर फाइव से, चाहे आपके चैप्टर नंबर फोर से, चाहे आपके जो है चैप्टर नंबर थर्टीन से, कहीं से भी किसी भी चैप्टर के फॉर्मूले आ सकते हैं। तो आप फॉर्मूले अच्छे से कर लेना, उससे रिलेटेड यहाँ चार नंबर आपके मैचिंग के फ्री के नंबर हैं, ठीक है, अगर आपको फॉर्मूले याद हैं तो। यहाँ पे दो क्वेश्चन हैं, दोनों में से एक करना है, ठीक है। उसके बाद जो है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में भी आपको दो क्वेश्चन दिए, इनमें से एक क्वेश्चन करना है, ठीक है। उसके बाद फोर्टीन आपको कंपलसरी करना ही करना है, फिफ्टीन भी आपको करना है, और सिक्सटीन में आपको सिक्सटीन के साथ जो है चॉइस है। आगे पार्ट डी देखते हैं। पार्ट डी में आपको दो लॉन्ग क्वेश्चन आने हैं, छः छः नंबर के, दोनों में ही चॉइस होगी। एक तो आप थ्योरम अच्छे से कर लो, आनी है एक थ्योरम, ठीक है, एक थ्योरम याद कर लो बस, ठीक है। तो एक ना मतलब छः नंबर वहाँ थ्योरम के पक्के, मीन मीडियन मोड सीख लो फोर्टीन चैप्टर के, ठीक है, छः नंबर वहाँ पक्के आपके। बहुत इजी है Maths के Paper में मार्क्स स्कोर करना, इसलिए बिना टेंशन के बस अपने जो है, अम, क्राइटेरिया बोर्ड ने दिया है बस उस पर ध्यान दो और उसी तरीके के सम करो। पढ़ने वाले बच्चे तो सब कुछ करें, जो मीडियोकर हैं या फिर वीक स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बिल्कुल पास होने के लिए एक क्राइटेरिया अपनाओ कि हमने ये वाले पार्ट हमने कंप्लीट करने हैं जिससे हम पास हो सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो ये हो गए आपके लॉन्ग क्वेश्चन। ओके स्टूडेंट्स, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and have a nice day.